हेलो दोस्तों स्वागत है आपका यूटूब चैनल टेटफेक्ट अकेडमी में मैं हूँ ससी कांत्रा है आज के वीडियो में पढ़ेंगे बाल विकास यूं सिछा सास्त्र में पाठचर्या तो आएए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो पाठचर्या पाठचर्या साध्य है तो पाठचर्या साध्य है तो पाठचर्या के सिधानतों का अनुपालन करके पाठचर्या का निर्मान बालक के विकास के लिए किया जाता है पाठचर्या के गुणों वो सिधानतों का समन्वे जब पाठचर्या में हो जाता है तो प्रते पर्या का अंग्रेजी पर्यावाची सब्द क्यूरिकुलम है क्यूरिकुलम सब्द की उद्पत्ति जिस लैटिन सब्द से होई है उसका अर्थ है डौल का छेत्र यह हुआ छेत्र है जिसका चक्कर लगाकर वेक्ति अपने लक्षे को प्राप्थ करता है अभी तक हम स्लेबस और क्यूरिकुलम को एक ही समझे हुए है स्लेबस का निर्धारन आवस्यक है बिना उसके सिक्षा में इस्तिर्था नहीं आती किन्तु इसे ही करिकुलम समझ लेना भराम है स्लेबस का निर्धारन अध्यापक को द्रश्टी में रखकर होता है अध्यापक को किसी अस्तर पर उन्भव ग्रहन करता है करिकुलम में यह सभी उन्भव समलित होते हैं करिकुलम का निश्चे हम छात्र की द्रिष्टी से करते हैं जबकि सिलेवस अध्यापक को द्रिष्टी में रखकर बनाया जाता है करिकुलम की रचना छात्र को द्यान में रखकर की जाती है अभी तक हम ने कर्यूकुलम के नाम पर स्लेवस को ही प्रशलित कर रखा है। पाठचर्या में के वल विसीयों का घ्यान ही नहीं, वरन इसमें च्छात्र के सभी औन वह समलित है। पाठचर्या को ही अंग्रेजी में करुगलम कहा जाता है। पाठचर्या को गतसील होना चाहिए। पाठचर्या को संकुछी दर्श्ठिकोन से निर्मित किया गया है। पाठ्यार्या को अनावस्यक तत्यों एवं सूचनाव विरुणों से लाद दिया गया है और इस्मृति पर बहुत फर्पड़ता है इसमें महत्वपूर्ण एवं संपन समगरी का अभाव हुआ है इसमें क्रियात्मक एवं बहवारिक कारियों के लिए और प्रयावतस्थान ह तो दोस्तों आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जा करके आप अपने सुझाओं दे सकते हैं जो व्यूवर नए हैं वो हमाई चनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं और लाइक कर सकते हैं जल्दी हम अपने नए वीडियो के साथ मिले तब तक के लिए इजाज़त देजिए धन्यवाद